Hello students, welcome all of you. आज बच्चों हम DEEKSHALAYA INSTITUTE में जो टॉपिक पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे बच्चों हम लिमिट्स। तो बच्चों लास्ट क्लास में हमने ये डिस्कस कर लिया था इवेल्युएशन ऑफ एल्जेब्रिक लिमिट्स, उसके सारे मेथड हमने देख लिए थे बच्चों। अगर हमारे पास एल्जेब्रिक लिमिट्स आती है तो हम उसे कैसे सॉल्व करते हैं, ये सारी चीजें बच्चों हमने देख ली थी। अब बच्चों हम एल्जेब्रिक लिमिट्स के बाद आज हम बढ़ेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक पर। अगर लिमिट ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस पर लगती है तो हम उसे कैसे सॉल्व करेंगे। तो बच्चों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इवेल्युएशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स। क्या है? इवेल्युएशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स। अगर ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स होंगी तो हम उसे कैसे इवेल्युएट करेंगे बच्चों, आज हम इसके अंदर उसको देखेंगे। अब बच्चों हमें पढ़ना है इवेल्युएशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स, यानी अब लिमिट जो लगेगी बच्चों वो किस पर लगेगी? ट्रिग्नोमेट्रिक ऑपरेशंस पर लगेगी। अब ट्रिग्नोमेट्री पे बच्चों लगेगी तो जैसे साइन थीटा पे कोई लिमिट लगेगी तो ऑब्वियस सी बात है कि जो लिमिट जाएगी वो किस पे जाएगी? थीटा पे, क्योंकि साइन पे तो लिमिट जा नहीं सकती बच्चों। जो भी हम वैल्यू पुट करते हैं वो किसकी पुट करते हैं? थीटा की वैल्यू पुट करते हैं, तभी तो हमें साइन थीटा आउटपुट में मिलता है बच्चों। तो अब जो लिमिट लगेगी वो एंगल्स पर लगेगी। तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में बच्चों जब भी हम लिमिट्स लगाएँगे तो उनके एंगल्स पर हम लिमिट्स लगाएँगे। तो अब बच्चों हम सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेस देखते हैं जो रिलेटेड होते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट से, यानी उन फॉर्मूले पे बेस्ड होती है ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स की पूरी कहानी। अगर वो हमें फॉर्मूले बच्चों क्लियर हो गए तो हम ये बता सकते हैं कि हम कैसे इस लिमिट्स को इवेल्युएट करेंगे, उससे बनने वाले क्वेश्चंस को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो बच्चों कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज हैं, हम डिस्कस करते हैं। देखिए तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि बच्चों जो लिमिट लगेगी वो किस पे लगेगी? एंगल पे लगेगी। तो यहां पर बच्चों हम लेके चलते हैं if theta is a angle, हमने क्या मान लिया कि थीटा कोई एक एंगल है और बच्चों हमने थीटा को जो मेजर्ड कर रखा है वो रेडियंस में कर रखा है। किसमें कर रखा है? रेडियंस में। तो हम बच्चों उसके आगे लिमिट की बात करेंगे। यानी आपको सबसे पहले ये मान के चलना है कि यहां पर जो हम लिमिट लगा रहे हैं वो किस पर लगा रहे हैं, वो लिमिट बच्चों हम एंगल थीटा पर लगा रहे हैं। और एंगल थीटा को बच्चों हम यहां पर किसमें कंसीडर करके चल रहे हैं, एंगल थीटा को यहां पर हम रेडियंस में कंसीडर करके चल रहे हैं। यानी जो भी लिमिट लगेगी वो कब लगेगी, जब एंगल किसमें होगा बच्चों, रेडियन में होगा। अब मान लीजिए कि किसी क्वेश्चन में एंगल अगर रेडियन में नहीं है तो सबसे पहले आप एंगल को रेडियन में कन्वर्ट करेंगे, उसके बाद ही जो फॉर्मूलेज हम पढ़ रहे हैं वो उस पर वैलिड हो। यानी अब जो हम फॉर्मूलेज पढ़ने वाले हैं वो सबके सब वैलिड तभी होंगे जब एंगल किसमें दिया होगा, रेडियन में दिया होगा। इस पूरे में बच्चों जो हम चैप्टर अभी पढ़ने वाले हैं topic evaluation of trigonometric limit, वहां पे मैं जहां जहां थीटा लिखूंगा तो आप कंसिडर कर लीजिएगा कि थीटा जो है वो किसमें, रेडियन में। तो हमने बच्चों पहले ही मेंशन कर दिया है कि थीटा एक एंगल है जिसको हम मेजर्ड किसमें कर रहे हैं, रेडियन में मेजर्ड कर रहे हैं। अब हम बार बार अलग अलग हर फॉर्मूले में इसको नहीं लिखेंगे कि थीटा रेडियन में। हमने एक बार अंडरस्टूड कर लिया, एक बार समझ लिया कि जहाँ भी थीटा आएगा, इसका मतलब हम समझ जाएँगे कि एंगल यहाँ पे किसमें पुट हो रहा होगा, एंगल यहाँ पर रेडियन में पुट हो रहा होगा। ठीक है बच्चों? अब देखिए हम उसके आगे की कहानी चलते हैं बच्चों। तो सबसे पहला फॉर्मूला जो आपका बनता है बच्चों, वो बनता है कि लिमिट अगर थीटा टेंस टू ज़ीरो है तो साइन थीटा की वैल्यू कितनी आएगी? अब बच्चों, अगर थीटा टेंस टू ज़ीरो यानी थीटा के ज़ीरो के पास जा रहा है बच्चों, थीटा ज़ीरो के पास जा रहा है तो हमें पता है कि साइन थीटा की वैल्यू कितनी होती है बच्चों? ज़ीरो होती है, क्योंकि साइन ज़ीरो पर वैल्यू कितनी देता है बच्चों? ज़ीरो देता है, यही तो देता है। साइन ज़ीरो पर हमेशा वैल्यू कितनी देता है? ज़ीरो। तो ये पहला फॉर्मूला बन गया बच्चों की अगर limit theta tends to zero है तो साइन थीटा की वैल्यू कितनी आएगी? ज़ीरो आएगी। दूसरा फॉर्मूला है बच्चों, अगर limit theta tends to zero है तो कॉस थीटा की वैल्यू कितनी आएगी? तो बच्चों अगर हम थीटा की जगह ज़ीरो रखेंगे तो डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन हो रहे हैं बच्चों ये तो, क्योंकि यहाँ पर कोई इंटरमीडिएट फॉर्म तो बनी रही है, हम थीटा की जो वैल्यू पुट करेंगे जैसे साइन ज़ीरो लिखा तो डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन से हो गया ना बच्चों ये तो। अब हमने यहाँ पर बच्चों कॉस थीटा रखा तो कॉस ज़ीरो की वैल्यू कितनी होती है? वन, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी? वन। अब बच्चों हमने लिखा कि लिमिट अगर थीटा टेंस टू ज़ीरो है और टेन थीटा है बच्चों, तो टेन थीटा क्या होता है बच्चों? Sine theta over cos theta. तो आप इसे लिख सकते हैं कि limit theta tends to zero sine theta over cos theta. अब बच्चों लिमिट दोनों पर लग जाएगी तो ऊपर ज़ीरो हो जाएगा और नीचे वन हो जाएगा, क्योंकि अगर साइन थीटा में हम ज़ीरो पुट करेंगे तो हमने पढ़ रखा है कि limit theta tends to zero sine theta की वैल्यू कितनी आ रही है बच्चों? ज़ीरो आ रही है, तो ये तो ज़ीरो आ गई। इसी तरह से बच्चों limit theta tends to zero cos theta की वैल्यू कितनी आ रही है? वन, तो डिनोमिनेटर में क्या आ गई? वन आ गई। तो ज़ीरो अपॉइंट वन की वैल्यू कितनी हो गई बच्चों? ज़ीरो। तो ये थ्री इंपॉर्टेंट फॉर्मूले है बच्चों, बिल्कुल बेसिक की अगर हम बात कर रहे हैं तो ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स बच्चों अभी हमने स्टार्ट करा है, तो हमने सबसे पहले सबसे बेसिक फॉर्मूले पढ़े हैं। यहाँ पर हमने ये कंसिडर करा है कि जो थीटा है वो किसमें आ रहा है बच्चों? थीटा आपका रेडियन में आ रहा है। अब थीटा रेडियन में आ रहा है तो बच्चों हमने कंसिडर करा कि अगर limit theta tends to zero है तो साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी। अब देखिए अगर थीटा ज़ीरो आ रहा है तो इसका मतलब है बच्चों साइन ज़ीरो हो गया, साइन ज़ीरो की वैल्यू कितनी हो जाती है? ज़ीरो। अगर थीटा टेंस टू ज़ीरो है बच्चों, एंगल ज़ीरो है, तो कॉस ज़ीरो की वैल्यू कितनी हो जाती है? वन, तो इसकी वैल्यू वन आ गई। और टेन ज़ीरो की वैल्यू क्या आती है बच्चों? ज़ीरो, तो इसकी वैल्यू क्या आ गई हमारे पास? ज़ीरो। क्लियर हुआ बच्चों? इतनी बात आपको सबको समझ में आ गई। तो ये तीन बिल्कुल बच्चों बेसिक फॉर्मूले हुए हैं कि अगर हम थीटा टेंस टू ज़ीरो कर रहे हैं तो साइन थीटा क्या आंसर देगा, कॉस थीटा क्या आंसर देगा और टेन थीटा आंसर क्या देगा बच्चों। अब बच्चों इसके रेसिप्रोकल के पढ़ने की तो कोई जरूरत है ही नहीं। अगर मान लीजिए कि कहीं भी कोसेक थीटा आता है तो आप उसे वन ओवर साइन थीटा लिख सकते हैं और साइन थीटा की लिमिट आपको पता ही है, उसके अकॉर्डिंग आप उसे सॉल्व कर लेंगे। अगर कहीं भी सेक थीटा आता है तो उसे आप वन बाई कॉस थीटा लिख लेंगे और कॉस थीटा के अकॉर्डिंग आप उसे सॉल्व कर लेंगे। और कहीं भी अगर बच्चों कॉट थीटा आता है तो आप उसे वन बाई टेन थीटा लिख लेंगे और टेन थीटा के अकॉर्डिंग सॉल्व कर लेंगे। यानी इस चैप्टर में बच्चों जब हम बात करेंगे तो हम sine theta, कॉस थीटा और टेन थीटा की बात करेंगे, इनके रेसिप्रोकल्स की बात नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि रेसिप्रोकल्स को तो वन अपॉन में करके इनमें लाया जा सकता है बच्चों। यानी कोसेक को हम साइन के टर्म में लिख लेंगे, सेक को हम कॉस के टर्म में लिख लेंगे और कॉट को हम टेन के टर्म में लिख लेंगे और वहाँ से हम उन्हें क्या कर लेंगे बच्चों, सॉल्व कर लेंगे। इतनी बात आपको समझ में आई? तो यहाँ पे बच्चों हम जो बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि साइन थीटा की, कॉस थीटा की और टेन थीटा की। तो ये आपको समझ में आ गया बच्चों कि अगर हमारे पास थीटा टेंड्स टू ज़ीरो है तो साइन थीटा की वैल्यू कितनी आएगी, ज़ीरो आएगी। थीटा टेंड्स टू ज़ीरो है तो कॉस थीटा की वैल्यू कितनी आएगी, ज़ीरो आएगी। थीटा टेंड्स टू ज़ीरो है तो टेन थीटा की वैल्यू कितनी आएगी, ज़ीरो आएगी। इतनी बात आपको सबको समझ में आ गई बच्चों। अब देखिए बच्चों हम आगे बढ़ते हैं कि अगर हमारे पास अब कोई इंटरमीडिएट फॉर्म बनती है, अभी तो हम डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन कर रहे थे, अब अगर इंटरमीडिएट फॉर्म बनती है तो हम उसे कैसे लिखेंगे बच्चों। अगर मान लीजिए कि हमारे पास थीटा टेंड्स टू ज़ीरो और साइन थीटा अपॉन थीटा आ जाए, क्या आ जाए, theta tends to zero sine theta over theta आ जाए। अब बच्चों देखो कि अगर हम लिमिट पुट करेंगे तो थीटा टेंड्स टू ज़ीरो पे साइन थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, साइन थीटा की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। और थीटा टेंड्स टू ज़ीरो पर आपके पास नीचे ज़ीरो है तो ये भी ज़ीरो हो जाएगा। यानी यहाँ पर कौन सी फॉर्म अराइज हो जाएगी, यहाँ पर ज़ीरो अपॉन ज़ीरो की फॉर्म अराइज हो जाएगी। क्योंकि बच्चों अगर थीटा टेंड्स टू ज़ीरो है तो साइन थीटा न्यूमरेटर में ज़ीरो आ जाएगा, अब थीटा ज़ीरो है तो डिनोमिनेटर में ज़ीरो आ जाएगा, तो ज़ीरो अपॉन ज़ीरो की फॉर्म बच्चों ये अराइज हो गई। अब ज़ीरो अपॉन ज़ीरो की फॉर्म अराइज हो गई तो इंटरमीडिएट फॉर्म हो गई। तो बच्चों इसका रिजल्ट आपको याद करना है कि इसका रिजल्ट कितना आता है, वन आता है। यानी अगर हमारे पास limit theta tends to zero है तो साइन थीटा ओवर थीटा की वैल्यू कितनी आएगी, साइन थीटा ओवर थीटा की वैल्यू वन आएगी। ये आपको लर्न करना है, ठीक है बच्चों। इसी तरीके से बच्चों अगर हम टेन में बनाएँगे तो limit theta tends to zero है तो टेन थीटा ओवर थीटा की वैल्यू भी कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी। क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो अपॉन ज़ीरो की फॉर्म अराइज होगी तो ये वैल्यू कितनी निकल कर आएगी, इसकी वैल्यू भी वन निकल कर आती है। इतनी बात आप सबको समझ में आ गई बच्चों, इसमें किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है। अब मान लीजिए कि बच्चों कॉस के साथ ऐसा हो जाए तो limit theta tends to zero हो जाए और कॉस थीटा ओवर थीटा हो जाए बच्चों, तो कॉस ज़ीरो की वैल्यू तो बच्चों वन हो जाती है, तो ये वन अपॉन ज़ीरो हो जाएगा। तो वन अपॉन ज़ीरो की वैल्यू बच्चों कितनी हो जाती है, इनफाइनाइट हो जाती है। यानी जब भी हम किसी नेचुरल नंबर को डिवाइड करते हैं ज़ीरो से तो वैल्यू कितनी आती है, इनफाइनाइट। तो ये फॉर्मूले समझ में आ गए बच्चों। यानी जब भी आपके पास ऐसी फॉर्म बनेगी कि साइन थीटा अपॉन थीटा आएगा और यहाँ पे थीटा टेंड्स टू ज़ीरो होगा तो बच्चों ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स के अकॉर्डिंग इसकी जो वैल्यू निकल कर आएगी वो कितनी निकल कर आएगी, वो वन निकल कर आएगी।
तो ये आपको एज अ फॉर्मूला लर्न करना है बच्चों, ये फॉर्मूला ही होता है ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स का कि limit theta tends to zero sine theta over theta की वैल्यू कितनी होती है? वन होती है। इसी तरह से बच्चों limit theta tends to zero tan theta over theta की वैल्यू भी क्या होती है? वन होती है। कॉस में तो बच्चों सिंपल ही आप सॉल्व कर रहे हैं तो आपने वैल्यू पुट कर दी बच्चों, आपके पास आंसर आ गया। क्लियर हुआ बच्चों? तो आपने ये देख लिया कि बच्चों अगर limit theta tends to zero direct sine theta पे कॉस थीटा पे और टेन थीटा पे लग रहा है तो क्या आंसर आ रहा है? और साइन थीटा ओवर थीटा पे लग रहा है कॉस थीटा ओवर थीटा पे लग रहा है और टेन थीटा ओवर थीटा पे लग रहा है तो क्या आंसर आ रहा है? इतनी बात आपको समझ में आ गई। ये तो बच्चों वो क्वेश्चन हो गए जहाँ पर थीटा टेंस टू ज़ीरो आ रहा है, यानी लिमिट क्या हो रही है? टेंस टू ज़ीरो हो रही है। अब बच्चों ऐसा हमेशा तो होगा नहीं ना कि लिमिट क्या हो टेंस टू ज़ीरो। अब अगर लिमिट टेंस टू अदर है, कोई कांस्टेंट है, तो हम कैसे देखेंगे उसे? देखिए बच्चों, अब बच्चों हम लेते हैं कि अगर हमारे पास दे रखा है कि limit x tends to a दे दिया बच्चों ने, और ने दे दिया sine x minus a over x minus a. अब बच्चों उसने क्या करा, उसने यहाँ पर limit x tends to a कर दिया और यहाँ पर हमें लिख दिया sine x minus a over x minus a. अब मैंने थीटा की जगह एक्स ले लिया, उससे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब आप देखिए कि जब हम x की जगह a put कर रहे हैं बच्चों, तो a minus ए कितना हो जाएगा जीरो, यानी साइन जीरो की वैल्यू जीरो, और यहाँ पे भी a minus ए कितना हो गया जीरो, तो यहाँ भी बच्चों ये कितना हो गया जीरो, यानी साइन जीरो अपॉन जीरो की फॉर्म बन गई x tends to a put करने पर। तो बच्चों हम यहाँ पर क्या करते हैं कि इसका जो आंसर आता है वो क्या आता है, वन निकल कर आता है। अब वन आता कैसे है वो देखिए कि आप हम यहाँ पे क्या करेंगे कि हमने x minus ए को y मान लिया या फिर थीटा मान लिया, हमने लेट कर लिया x minus ए को थीटा। अब बच्चों हमने यहाँ पे लिखा कि if x tends to a, अगर x की जगह a है तो बच्चों a मैं यहाँ पे रख दूँगा तो a minus ए ज़ीरो हो जाएगा, यानी थीटा टेंस टू क्या आ जाएगा जीरो। अगर यहाँ पर x tends to a है तो थीटा टेंस टू क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा बच्चों। अब लिमिट अगर चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा limit theta tends to zero sine theta over theta, क्योंकि x minus ए की जगह थीटा रखेंगे। अब देखिए ये पिछली वाली फॉर्म बन गई तो उसका आंसर कितना आ रहा था, इसका आंसर वन आ रहा था। यानी बच्चों अगर हमारे पास limit theta tends to zero या x tends to zero नहीं है, इसके अलावा कोई कांस्टेंट है, तो हम ये चेक करेंगे कि उस कांस्टेंट की वैल्यू रखने पर क्या हमें साइन जीरो अपॉन जीरो की फॉर्म मिल रही है। यानी अगर हमने उस कांस्टेंट की वैल्यू रखी तो जैसे हमने x tends to a था तो हमने a की वैल्यू रख दी बच्चों। अगर ऐसा रखने पर हमें क्या मिल जाए, a put करने पर जैसे a minus ए ज़ीरो हो गया तो साइन जीरो अपॉन जीरो मिल गया। यानी अगर हमने x tends to a रखा, कोई भी वैल्यू पुट करी और साइन जीरो अपॉन जीरो की वैल्यू मिल जाएगी तो उसका आंसर भी क्या आ जाएगा बच्चों, उसका आंसर भी आपके पास वन आ जाएगा।
अब बच्चों अगर साइन में ये हो रहा है तो सेम टेन में अराइज हो जाएगा कि tan x minus a over x minus a की वैल्यू कितनी आ जाएगी? वन आ जाएगी। यानी अगर limit x tends to a sine x minus a over x minus a one है तो अगर हम बच्चों इसी को टेन में पुट कर देंगे तो limit x tends to a tan x minus a over x minus a की वैल्यू भी कितनी निकल कर आ जाएगी? इसकी वैल्यू भी वन निकल कर आ जाएगी। क्लियर हुआ बच्चों? बाकी सॉल्यूशन वैसा ही है बच्चों की आप x minus ए को थीटा मान लीजिए, सेम रहेगा, साइन की जगह बस बच्चों यहाँ पे क्या लिख जाएगा, टेन लिख जाएगा। तो इसका फॉर्मूला आपने पढ़ ही रखा है बच्चों कि अगर limit theta tends to zero है तो टेन थीटा ओवर थीटा की वैल्यू कितनी आती है, टेन थीटा ओवर थीटा की वैल्यू क्या आती है, वन आती है। वहीं से बच्चों ये रिजल्ट आपके पास निकल कर आ जाए। क्लियर हो? तो बच्चों आपने सारे फॉर्मूले देख लिए ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स के क्या होते हैं। तो सबसे पहले आपने देखा कि सबसे पहले याद करने वाली बात यह है, ध्यान रखने वाली, कि यहाँ पे जो थीटा पुट होगा बच्चों वो थीटा किसमें पुट होगा, रेडियन में पुट होगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है कि थीटा की वैल्यू जो यहाँ पे रखी जाएगी वो किसमें रखी जाएगी, रेडियन में रखी जाएगी। अगर थीटा की वैल्यू रेडियन में नहीं है तो सबसे पहले आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा थीटा किसमें, रेडियन में। थीटा अगर रेडियन में होगा तभी हम वो सॉल्व कर पाएंगे, अदरवाइज हम उसे सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ठीक है बच्चों। सेकंड बच्चों आपने पढ़ा कि अगर हम theta tends to zero direct put कर रहे हैं साइन थीटा में तो वैल्यू जीरो आती है, कॉस थीटा में वैल्यू पुट करेंगे तो वन आएगी और टेन थीटा में पुट करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। अब बच्चों आपने फिर पढ़ा कि अगर हमारे पास limit theta tends to zero है और साइन थीटा ओवर थीटा लिख रहा है तो उसकी वैल्यू कितनी आएगी, वन। अब बच्चों बस आपको एक चीज और ध्यान रखनी है कि अगर यहाँ पे थीटा लिख रहा है तो नीचे भी क्या होना चाहिए, सेम थीटा होना चाहिए, वो थीटा डिफरेंट नहीं हो सकता। मान लीजिए कि थीटा वैल्यू मल्टीप्लाई करने पे बच्चों हम जीरो पुट कर रहे हैं। अब ऐसा होगा कि नीचे जैसे ऊपर बच्चों टू थीटा लिख रहा है और नीचे थीटा लिख रहा है तो आएगा तो जीरो ही जीरो। अगर मैं यहां पे लिख दूं कि मैं इसे लिख दूं sine two theta over theta लिख दूं बच्चों, अब मैंने यहां पर लगा दिया कि limit theta tends to zero. अब आप कहेंगे कि जब हमने थीटा की वैल्यू जीरो पुट करी तो टू इंटू जीरो जीरो हो गया बच्चों, साइन जीरो अपॉन जीरो की फॉर्म बन गई। तो आप इसे क्या लिख दीजिए, आप इसे वन लिख दीजिए, लेकिन बच्चों ये गलत हो जाएगा। यानी जो एंगल साइन का यहां पर बन रहा है as it is angle same आपको एंगल किसमें बनाना है, डिनोमीटर में बनाना है, तभी आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर यहां पर टू थीटा लिख रहा है तो आपको डिनोमीटर में टू का मल्टीप्लाई टू का डिवाइड करना पड़ेगा। अब बच्चों ये पूरा जो है वो वन बन जाएगा, तो वन इंटू टू वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू आ जाएगी। अब हम इसे कह सकते हैं कि ये सही। इतनी बात आपको समझ आई? यानी जब भी ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट आप सॉल्व करेंगे और साइन थीटा अपॉन थीटा का पोर्शन जब आप सॉल्व करेंगे तो बच्चों जो एंगल साइन के साथ या ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म्स के साथ होगा, साइन या टेन जिसका भी होगा, एज it is angle आपको डिनोमीटर में बनाना पड़ेगा, क्योंकि एज it is angle जब डिनोमीटर में होगा तभी उसकी वैल्यू को हम वन असाइन करेंगे, अदरवाइज असाइन नहीं करेंगे। आप ऐसा बिल्कुल मत मानिएगा कि टू थीटा था तो सर टू इंटू जीरो करके जीरो हो गया और जीरो अपॉन जीरो की फॉर्म बन गई साइन जीरो अपॉन जीरो, ना।
वो वैलिड फॉर्म नहीं मानी जाएगी बच्चों। वैलिड करने के लिए आपको क्या करना है? वैलिड करने के लिए आपको एंगल सेम करना ही पड़ेगा। अगर आप एंगल सेम नहीं करते हैं तो वो आंसर जो है आपका वो वैलिड नहीं माना जाएगा। इतनी बात आपको समझ में अब इसको करने के कई मेथड है, आप चाहे तो एंगल सेम कर लीजिए बच्चों, और अगर आप चाहें तो साइन टू थीटा का फॉर्मूला लगा के उसे इवेल्युएट कर लीजिए, तो आपको वहाँ से भी आंसर मिल जाएगा। ये आप पे डिपेंड करेगा कि आप उस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना चाह रहे हैं। क्लियर हुई बात बच्चों? अब जैसे अगर हम इसी क्वेश्चन को बच्चों ले लेते हैं कि साइन टू थीटा है, तो बच्चों उसका दूसरा मेथड क्या होता सॉल्व करने का, देखिए मान लीजिए कि आपके पास आता limit theta tends to zero और ये आ जाता sine two theta over theta. तो बच्चों एक तरीका इसका ये भी है कि आप लिखते limit theta tends to zero sine two theta का फॉर्मूला लगा देते two sine theta cos theta, और नीचे डिनोमीटर में क्या आता बच्चों थीटा। अब देखिए कि साइन थीटा अपॉन थीटा बच्चों फॉर्म बन गई, तो आपने ऐसे लिख दिया limit theta tends to zero two into cos theta into में साइन थीटा ओवर थीटा। अब जब लिमिट पुट हुई तो बच्चों ये तो टू आ गया, कॉस जीरो की वैल्यू वन आ गई, और साइन थीटा अपॉन थीटा की वैल्यू भी कितनी आ गई, वन आ गई। तो यहाँ से भी आंसर कितना निकल कर आया बच्चों, यहाँ से भी आंसर निकल कर आया टू। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो जो एंगल बच्चों साइन के साथ या ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के साथ लग रहा है वही पूरा डिनोमिनेटर में होगा, तभी आंसर सही होगा। अब इसका दूसरा मेथड क्या हो जाता बच्चों, दूसरा मेथड ये हो जाता कि अगर हम इसका सेकंड मेथड देखते तो सेकंड मेथड में हम क्या करते हैं कि हम लिखते हैं कि limit theta tends to zero लिखते हैं बच्चों। अब लिमिट थीटा टेंड्स टू हमने जीरो लिख दिया तो यहाँ पर बच्चों हमारे पास sine two theta over theta था बच्चों, तो हमने लिख दिया कि sine two theta over theta है तो टू का मल्टीप्लाई टू का डिवाइड कर दिया बच्चों। अब टू का मल्टीप्लाई टू का डिवाइड हो गया तो ये हो गया sine two theta over two theta. अब ये टू तो कांस्टेंट है बच्चों, बाहर आ गया तो ये हमारे पास हो जाएगा टू बाहर आ गया तो limit theta tends to zero sine two theta over two theta. तो बच्चों टू इंटू वन हो जाता तो वैल्यू कितनी आ जाती, टू आ जाती। यानी जो एंगल ट्रिग्नोमेट्रिक के साथ लग रहा है वही सेम डिनोमीटर में होना चाहिए, तभी ये फॉर्मूले एप्लीकेबल है, अदरवाइज ये फॉर्मूले एप्लीकेबल नहीं। क्लियर हुआ बच्चों, सबको समझ में आ गया ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स को हम कैसे सॉल्व करते हैं? इसमें किसी को कोई डिफिकल्टी तो नहीं है। अगर limit x tends to theta tends to zero है तो कैसे सॉल्व करेंगे, और अगर थीटा टेंड्स टू कांस्टेंट है तो हम उसे कैसे सॉल्व करेंगे। ये सारी बातें आपको क्लियर हो गई बच्चों, सारे फॉर्मूलेज आपको क्लियर हो गए, ठीक है बच्चों। अब बच्चों हम बात करेंगे कुछ क्वेश्चंस की ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स पर कि कैसे क्वेश्चन यहाँ से अराइज होते हैं और उन्हें हम कैसे सॉल्व करते हैं बच्चों। तो देखिए बच्चों हम कुछ क्वेश्चंस लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन बच्चों हम लेते हैं कि लिमिट अगर हमारे पास आता है x tends to zero sine four x over sine two x.
अब बच्चों हमारे पास आ गया limit x tends to zero sine four x over sine two x. अब एक तरीका बच्चों, दो मेथड से मैं आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करवाऊँगा, तो वन बाय वन आप देखिए कि हम उसे कैसे सॉल्व करेंगे। तो बच्चों सबसे पहले हम सॉल्यूशन करते हैं फ़र्स्ट मेथड से। अब फ़र्स्ट मेथड से बच्चों हम इसे लिखेंगे तो देखिए हमने लिखा limit x tends to zero sine four x over sine two x, यही है बच्चों। अब बच्चों हमने पढ़ा था कि साइन थीटा ओवर थीटा की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। हमने क्या पढ़ा था फॉर्मूला, हमने पढ़ा था बच्चों कि limit x tends to zero, मान लीजिए x में ले रहे हैं तो साइन x upon x की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है। अब बच्चों यहाँ पे फोर एक्स है तो ये वन कब होगा, जब नीचे फोर एक्स आ जाएगा। अभी तो हम डायरेक्ट तो वैल्यू पुट कर नहीं सकते, डायरेक्ट क्यों नहीं कर सकते बच्चों की साइन फोर एक्स की वैल्यू भी जीरो होती है, साइन टू एक्स की, तो जीरो अपॉन जीरो की इंटरमीडिएट फॉर्म हो रही है। अब बच्चों हमें ट्रिग्नोमेट्री में फॉर्मूला अगर बनाना पड़ेगा तो हम क्या करेंगे, देखिए कि साइन फोर एक्स लिख रहा है बच्चों, तो फोर एक्स का मल्टीप्लाई और फोर एक्स का डिवाइड, ये कर सकते हैं बच्चों। अब four x upon four x ये वाली फॉर्म बन जाएगी बच्चों। सेम नीचे बच्चों अगर साइन टू एक्स लिख रहा है डिनोमिनेटर में तो टू एक्स का मल्टीप्लाई टू एक्स का डिवाइड, तो ये भी फॉर्म बन जाएगी। एक्स से एक्स कैंसिल हो गया बच्चों और फोर से टू कैंसिल हो गया। अब बच्चों आप लिमिट अगर इसमें पुट करेंगे तो टू तो बाहर आ गया, limit x tends to zero sine four x upon four x, तो ये बच्चों ये फॉर्मूला लग के वन आ जाएगा। डिनोमिनेटर में लिमिट जाएगी तो बच्चों sine two x over two x की वैल्यू कितनी हो गई, वन हो गई। टू इंटू वन तो आंसर कितना निकल कर आ गया, आंसर बच्चों यहाँ से निकल कर आ गया, क्लियर हुआ। यानी अगर आपके पास ऐसी फॉर्म जनरेट नहीं हो रही है साइन थीटा ओवर थीटा की, तो आप क्या करिए, सॉल्व करने के लिए साइन थीटा ओवर थीटा की फॉर्म को बना लीजिए। साइन थीटा ओवर थीटा में आपने देखा कि ऊपर वाले में थीटा की वैल्यू फोर एक्स है, तो हमने फोर एक्स का मल्टीप्लाई फोर एक्स का डिवाइड कर दिया बच्चों, तो ये आपके पास एक टर्म बन गया, फोर एक्स बाहर बच गया। नीचे बच्चों साइन टू एक्स है, थीटा की वैल्यू टू एक्स है, तो टू एक्स का मल्टीप्लाई टू एक्स का डिवाइड कर दिया, फॉर्म बन गई। एक्स से एक्स कट गया बच्चों, ये टू बच के टू तो बाहर आ गया। अब बच्चों यहाँ पर ये वाली फॉर्म लग गई कि limit x tends to zero sine x upon x, तो limit x tends to zero sine four x upon four x की वैल्यू कितनी हो गई वन, और limit x tends to zero sine two x upon two x की वैल्यू कितनी हो गई वन, तो टू इंटू वन आंसर कितना निकल कर आ गया बच्चों, आंसर आपके पास निकल कर आ गया टू। ये तो बच्चों हो गया कि सिंपल हमने क्या करा, एल वो लिमिट पुट कर दी ट्रिग्नोमेट्री की और उससे हमने सॉल्व कर लिया। अब मान लीजिए कि हमें ट्रिग्नोमेट्री का यूज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, तो सेकंड मेथड बच्चों, सेकंड मेथड में हम क्या करेंगे कि हमारे पास क्या दिया है, हमारे पास दिया है limit x tends to zero sine four x over sine two x, यही दिया है बच्चों। अब हमें ट्रिग्नोमेट्री यूज करनी है तो बच्चों हम क्या लिख सकते हैं, limit x tends to zero sine four x को बच्चों टू इंटू टू एक्स लिख सकते हैं ओवर साइन टू एक्स।
अब बच्चों इसको थोड़ी देर के लिए थीटा मान लीजिए तो साइन टू थीटा का आपने फॉर्मूला क्या पढ़ा था? साइन टू थीटा का आपने फॉर्मूला पढ़ा था टू साइन थीटा तो टू साइन टू एक्स और कॉस थीटा यही पढ़ा था आपने? साइन टू थीटा का आपने साइन टू थीटा का फॉर्मूला क्या पढ़ा था? Two sine theta cos theta यानी two sine two x cos two x और डिवाइड में क्या आ गया बच्चों आपके पास साइन टू एक्स तो साइन टू एक्स से साइन टू एक्स कैंसिल हो गया बच्चों। अब साइन टू एक्स से साइन टू एक्स कैंसिल हो गया तो बच्चों ये क्या बचा आपके पास? Limit x tends to zero two cos two x यही तो बच गया बच्चों। अब टू तो बाहर आ गया बच्चों। अब ये हो गया आपके पास limit x tends to zero cos two x अब बच्चों कॉस में x की जगह ज़ीरो रखोगे तो टू इंटू ज़ीरो ज़ीरो हो गया कॉस ज़ीरो की वैल्यू कितनी हो जाती है वन तो टू इंटू वन वैलिड हो गया बच्चों, और आंसर कितना निकल कर आ गया? टू निकल कर आ गया। अब आप देखिए कि दोनों का आंसर क्या निकल कर आया, दोनों ही क्वेश्चन का आंसर बच्चों टू निकल कर आया। यानी आप चाहे कैसे भी सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट वाली फॉर्म बना के सॉल्व करना चाह रहे हैं तो आप वैसे सॉल्व कर सकते हैं। या फिर आपको ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले अच्छे से आते हैं तो उनको बच्चों आप अप्लाई कर सकते हैं। जो चीज़ दिक्कत दे रही है उसको आप कैंसिल आउट कर दीजिए, उसके बाद डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन से आपके पास आंसर आ गया कि ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट में हमने डायरेक्ट वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दी, वहाँ से हमारे पास क्या निकल कर आ गया, वहाँ से हमारे पास आंसर निकल कर आ गया। क्लियर हुआ बच्चों? तो इसमें ऐसी कोई लिमिटेशन नहीं है कि आपको किसी मेथड से सॉल्व करना है। आपको जो मेथड अच्छा लग रहा है, जो मेथड इजी लग रहा है, कंफर्टेबल हो आप जिस मेथड में, आप उससे सॉल्व करिए। यहाँ पर यह कहीं नहीं लिखा हुआ आएगा कि ऐसे मेथड से ही सॉल्व करना है। आपको तो लिमिट इवेल्युएट करनी है, मेथड करेक्ट होना चाहिए, अप्रोच आपके ऊपर है कि आप ऐसे जा रहे हैं या ऐसे जा रहे हैं। डेस्टिनी आपको पता है कि हमें क्या करना है, क्वेश्चन सॉल्व करना है। आपको किसी भी रास्ते से जाए, आपको तो आंसर निकाल के दिखाना है, लेकिन वो आंसर भी वैलिड होना चाहिए, आंसर करेक्ट आना चाहिए। कहीं भी किसी भी सिस्टम में जो आप स्टेप यूज कर रहे हैं, कोई भी ऐसी फॉर्म नहीं बननी चाहिए जो गलत हो मैथमेटिक्स के अकॉर्डिंग। क्लियर हुई बच्चों? अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, हमारे पास आता है limit x tends to zero sine a x over b x. अब बच्चों क्वेश्चन आया हमारे पास कि हमें इवेल्युएट करना है, limit x tends to zero है बच्चों, और हमारे पास दे रखा है कि sine a x over b x हमें निकालना है। अब sine a x over b x निकालना है तो बच्चों हम देखिए कैसे निकालेंगे कि साइन ए एक्स है यानी थीटा की वैल्यू कितनी है बच्चों, ए एक्स है, तो नीचे भी क्या बनना चाहिए, ए एक्स बनना चाहिए, तभी तो हम उसे सॉल्व कर पाएँगे। क्योंकि अभी तो हम x की जगह ज़ीरो रख नहीं सकते बच्चों, क्यों? क्योंकि यहाँ पर साइन ए एक्स है, x की जगह ज़ीरो रखेंगे तो साइन ज़ीरो हो जाएगा बच्चों, ज़ीरो आ जाएगा, और नीचे x की जगह ज़ीरो रखेंगे तो बी इंटू ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो की फॉर्म है बच्चों। तो देखिए हमने क्या करा बच्चों, यहाँ पर हमने लिखा limit x tends to zero साइन ए एक्स था बच्चों, इसको सॉल्व करने के लिए हमने ए एक्स का डिवाइड कर दिया और ए एक्स का मल्टीप्लाई कर दिया। ये कर सकते हैं बच्चों, क्योंकि जो एंगल था, अब डिनोमीटर में बी एक्स दे रखा था, उसको लिख दिया बच्चों एक्स से एक्स कैंसिल हो गया। अब देखिए ए अपॉन बी तो कांस्टेंट है बच्चों, वो बाहर आ गया और यहाँ पर हो गया limit x tends to zero sine a x over a x. अब बच्चों जो एंगल थीटा यहाँ पर है वही थीटा यहाँ पर है, तो साइन थीटा अपॉन थीटा की वैल्यू वन होती है, तो a upon b into one, इसका आंसर कितना निकल कर आ गया बच्चों, इसका आंसर आपके पास निकल कर आ गया ए ओवर बी। क्लियर हुआ बच्चों? तो ये इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। आंसर कितना आया बच्चों हमारे पास, आंसर आ गया ए ओवर बी। इसमें किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि किस टाइप का क्वेश्चन अराइज होता है बच्चों इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन लिया कि बच्चों हमारे पास आ गया limit x tends to pi sine pi minus x over pi minus x. अब बच्चों हमारे पास आया कि हमारे पास जो दे रखा है वो limit x tends to pi दे रखा है। अब limit x tends to pi दे रखा है और यहाँ पर pi minus x over pi minus x है। अब x की जगह अगर मैं पाई रखूँगा बच्चों तो पाई माइनस पाई जीरो, नीचे पाई माइनस पाई जीरो। अब लेकिन हमने तो पढ़ा था कि limit theta tends to zero तो साइन थीटा माइनस ए हो रहा था बच्चों, यही तो हो रहा था, थीटा पहले आ रहा था, यहाँ पर क्या हो रहा है, पाई पहले आ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। आपने इसे सॉल्व करना है तो आप क्या लिख सकते हैं, limit x tends to pi है, तो माइनस साइन ऊपर से कॉमन ले लीजिए तो बच्चों साइन एक्स माइनस पाई हो जाएगा। आपको पता है कि साइन में से जब भी हम एंगल में से माइनस साइन कॉमन लेते हैं तो माइनस साइन कहाँ पे आ जाता है, बाहर आ जाता है। नीचे से भी एक्स माइनस पाई हो जाएगा बच्चों, ये कैंसिल हो गया। अभी हमारे पास हो गया बच्चों limit x tends to pi sine x minus pi over x minus pi, ये हो गया बच्चों। अब साइन थीटा अपॉन थीटा हो गया तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, वन आ जाएगी, क्योंकि साइन जीरो पॉइंट जीरो की फॉर्म नहीं, हमने डायरेक्ट फॉर्मूला पढ़ रखा है बच्चों। तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि यहाँ पर हमने पढ़ रखा है कि limit theta tends to a sine theta minus a over theta minus a की वैल्यू कितनी हो जाती है, वन हो जाती है। इस रिजल्ट का बच्चों हमने यहाँ पर यूज करा और डायरेक्ट वैल्यू क्या निकाल के दिखा दी, डायरेक्ट वैल्यू वन निकाल के दिखा दी। क्लियर हुआ बच्चों, समझ में आ गया आपको, यहाँ कोई दिक्कत तो नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है यहाँ पर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों हम लेते हैं कि हमें दिया हुआ है limit x tends to zero cos two x minus one over cos x minus one. अब बच्चों यहाँ पर हमें दिया हुआ है कि हमारे पास क्वेश्चन है limit x tends to zero, limit x tends to zero cos two x minus one over cos x minus one. अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे बच्चों, अब देखो इसको सॉल्व करने का तरीका क्या है कि अगर हम x की जगह ज़ीरो अभी पुट कर देते हैं ऊपर तो cos zero की वैल्यू वन हो गई बच्चों, वन माइनस वन ज़ीरो आ गया न्यूमरेटर में। ऐसी डिनोमिनेटर में पुट करेंगे तो बच्चों ज़ीरो अपॉन ज़ीरो की फॉर्म अराइज हो गई, यानी अभी तो हम इसे ऐसे पुट नहीं कर सकते। अब इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए बच्चों, हमने लिखा limit x tends to zero, अब ट्रिग्नोमेट्री का यूज करना पड़ेगा, तो हमने लिख दिया बच्चों cos two x minus one over cos x minus one, यही तो लिखा बच्चों। अब cos 2x का फॉर्मूला लिखना है आपको in terms of cos x, क्योंकि नीचे cos x आ रहा है बच्चों, तो cos 2x का अगर आप फॉर्मूला लिखेंगे in terms of cos x, तो आपको पता होगा बच्चों कि cos 2x का फॉर्मूला एक होता है two cos square x minus one, यही होता है बच्चों। क्या होता है, two cos square x minus one, वो हमने यहाँ पे पुट कर दिया बच्चों two cos square x minus one, एक माइनस वन ये आ गया और डिवाइड में हो गया बच्चों cos x minus one. अभी हो गया आपके पास limit x tends to zero, two cos square x minus one minus one minus two हो गया और डिवाइड में बच्चों क्या आ गया cos x minus one. आगे सॉल्व करेंगे तो बच्चों limit x tends to zero, two common ले लिया, cos square x minus one over cos x minus one, तो वन का स्क्वायर लिख सकते हैं। अब बच्चों a square minus b square वाली फॉर्म हो गई, तो आप इसे क्या लिखेंगे, limit x tends to zero two, ये हो गया आपके पास a माइनस बी और a plus b, cos x minus one और cos x plus one, और नीचे आ गया आपके पास cos x minus one, ये कैंसिल हो गया बच्चों। अब limit x tends to zero दे रखिए टू इंटू ये cos x plus one आ गया, तो आप यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे बच्चों, तो टू इंटू कॉस जीरो की value one, one plus one, तो बच्चों two into two value answer कितना आ गया आपके पास, आंसर निकल कर आ गया फोर। तो बच्चों ये वो फॉर्म थी जो डायरेक्ट पुट नहीं हो रही थी, तो आपने क्या करा, ट्रिग्नोमेट्री का यूज करा। ट्रिग्नोमेट्री का यूज करने पर आपने वो फैक्टर कैंसिल कर दिया जिससे जीरो अपॉन जीरो की फॉर्म आ रही थी, यानी cos x minus one. अब बच्चों cos 2x के कई सारे फॉर्मूले होते हैं, तो आप ये कैसे देखोगे कि कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करना है, तो उसके लिए बच्चों आपको देखना पड़ेगा कि डिनोमिनेटर में किसकी फॉर्म है। तो डिनोमिनेटर में cos x minus one बनना था, यानी हमें cos x चाहिए था, इसके अलावा कोई टर्म नहीं चाहिए था। तो हमने cos 2x का वो फॉर्मूला अप्लाई करा जिसमें सिर्फ cos 2x आता है, और वहां से बच्चों हमने ये आंसर निकाला। क्लियर हुआ बच्चों, समझ में आया हम कैसे सॉल्व कर रहे हैं, सबको क्लियर हो गया बच्चों? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बच्चों, limit x tends to zero x into sec x. अब बच्चों हमारे पास क्वेश्चन आया कि limit x tends to zero x into sec x.
अब कैसे सॉल्व करेंगे बच्चों, देखो। अगर हम x sec x तो बच्चों हमने पढ़ा ही नहीं है, कोई बात नहीं है। तो बच्चों हम इसे ऐसे लिख सकते हैं कि limit x tends to zero x upon cos x sec x की जगह हम क्या लिख सकते हैं cos x अब बच्चों देखिए कि जब भी आपके पास सेक कोसेक या कॉट आएगा तो आप उसे रेसिप्रोकल में लिख लीजिए, क्योंकि आपने उसी में लिमिट लर्न कर रही है बच्चों। अब कुछ भी नहीं बच्चा बच्चों इस क्वेश्चन में। ये तो ज़ीरो हो गया cos zero की वैल्यू वन तो ज़ीरो अपॉन वन कितना आ गया बच्चों? ज़ीरो आ गया। क्लियर हुआ? तो जब भी ऐसा कोई आता है क्वेश्चन जिसमें कोसेक सेक या कॉट होगा तो आप उसको किसमें चेंज कर लेंगे? साइन कॉस और टेन में चेंज कर लेंगे बच्चों, उसके बाद आप उसे इवेलुएट कर लेंगे। तो आपने देखा कि अब यहाँ पे फिर भी कोई दिक्कत नहीं आई बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दे रखा है limit x tends to zero a x plus sine b x over sine a x plus b x. अब बच्चों यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन आया कि limit x tends to zero a x plus sine b x over sine a x plus b x, ये हमारे पास क्वेश्चन आया, हमें ये सॉल्व करना है बच्चों। अब इसको सॉल्व करेंगे तो x की जगह ज़ीरो रखा तो बच्चों देखिए ज़ीरो हो गया, साइन बी एक्स भी zero, zero plus zero zero आ गया और नीचे भी ज़ीरो आ जाएगा बच्चों। तो ज़ीरो अपॉन ज़ीरो की फॉर्म जनरेट हो गई, यानी अभी हम इसे सॉल्व नहीं कर सकते। अब बच्चों हमें इसे सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा, ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स का फॉर्मूला बनाना पड़ेगा। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों, यहाँ पर बी एक्स का मल्टीप्लाई बी एक्स का डिवाइड, ऐसे डिनोमिनेटर में ए एक्स का मल्टीप्लाई ए एक्स का डिवाइड। तो बच्चों हमने इसे लिख दिया a x plus sine b x over b x. अब ये तो वन बन जाएगा बच्चों, डिवाइड कराए तो बी एक्स का मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। Sine a x over a x बच्चों डिवाइड कराए तो मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, प्लस का बी एक्स, ये हो जाएगा बच्चों। अब बच्चों हमने इसे लिखा कि limit x tends to zero, अब हमने न्यूमरेटर से बच्चों क्या कॉमन ले लिया, एक्स कॉमन ले लिया। तो बच्चों ये हो गया ए प्लस बी आगे आ गया sine b x over b x, x common लिया बच्चों तो a into sine a x over a x plus b आ गया, ठीक है, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया बच्चों। अब आपने लिमिट पुट कर दी बच्चों तो a plus b into one, ये हो जाएगा वन हो जाएगा बच्चों, नीचे ए इंटू वन प्लस का बी, तो बच्चों ये हो गया a plus b over a plus b, cancel हो गया बच्चों। तो इसका आंसर कितना निकल कर आ गया, इसका आंसर आपके पास वन निकल कर आ गया। क्लियर हुआ? यानी आपको सबसे पहले यह देखना है कि क्या ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्म बन रही है, ज़ीरो इंटरमीडिएट तो आप चेक ही कर ही लेंगे, फिर जहाँ जहाँ ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्म बनेगी वो फॉर्म बना दीजिए, क्योंकि इससे ज़ीरो आने का खतरा खत्म हो गया। उसके बाद तो बच्चों आपको कॉमन लेके कैंसिल करना है, फिर तो कुछ बचा नहीं इसमें। क्लियर हुआ बच्चों?
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों हम देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास limit x tends to zero cosec x minus cot x. Limit x tends to zero cosec x minus cot x, ये आपको सॉल्व करना है बच्चों। अब आपने देखा कि यहां पे दे रखा है limit x tends to zero cosec x minus cot x. अब बच्चों आप देखेंगे कि आपने ना तो कोसेक का पढ़ा है ना कॉट का पढ़ा है, आपने तो सर साइन कॉस और टेन का पढ़ा है, तो कोई दिक्कत नहीं है बच्चों, आप इसे चेंज कर लीजिए। Solution limit x tends to zero, आपने इसे क्या लिख सकते हैं, one upon sine x minus cos x over sine x, ये लिख सकते हैं बच्चों। अब एलसीएम लेंगे बच्चों तो ये हो जाएगा limit x tends to zero one minus cos x over sine x. अब थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री का यूज कर लेते हैं बच्चों। Limit x tends to zero one minus cos x कितना हो जाएगा, two sine square x by two. One minus cos x का फॉर्मूला कितना होता है, two sine square x by two. और sine x, sine two x का बच्चों क्या होता है, two sine x cos x. तो यहां पर हम इसे लिख सकते हैं two sine x by two cos x by two. Two से टू कट गया, साइन के स्क्वायर से बच्चों साइन एक्स बाई टू कट गया। अभी हमारे पास हो गया sine x by two upon में कॉस एक्स बाई टू यानी टेन एक्स बाई टू, तो टेन जीरो हो गया बच्चों। अब यहां पर अगर हम पुट करेंगे तो हमने पढ़ा था बच्चों कि टेन थीटा अगर थीटा टेंड्स टू जीरो है तो कितना आंसर देता है, जीरो। आप चाहें तो इसमें एक्स बाई टू का मल्टीप्लाई एक्स बाई टू का डिवाइड भी कर सकते हैं, जिससे वन बन जाएगा। यहां पर जीरो आ जाएगा तो वन इंटू जीरो की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, जीरो आ गई। अगर आप डायरेक्ट नहीं करना चाहें तो टेन थीटा ओवर थीटा की वैल्यू तो वन बन जाएगी बच्चों। तो आपने क्या करा, एक्स बाई टू का मल्टीप्लाई एक्स बाई टू का डिवाइड कर दिया तो वन बन गया। अब यहाँ पे एक्स की जगह जीरो आएगा तो वन इंटू जीरो की वैल्यू कितनी हो जाएगी बच्चों, जीरो हो जाएगी। तो इसका आंसर कितना आ गया आपके पास, इस क्वेश्चन का आंसर आपके पास जीरो आ गया। यानी अगर आपको जैसे कोसेक और कॉट के नहीं पढ़ रखे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है बच्चों, उसमें आप कंफ्यूज मत होइएगा, घबराइएगा मत बिल्कुल भी। आप उसे साइन और कॉस में चेंज करिए और बस सॉल्व कर लीजिए। अब देखिए कि आप यहां पर ट्रिग्नोमेट्री का यूज आ रहा है बच्चों, ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले का यूज, यानी एक लिमिट जो चैप्टर है कैलकुलस का, वहां पर आपके पास किसका यूज आ रहा है, ट्रिग्नोमेट्री का यूज आ रहा है। तो आप कभी भी किसी चैप्टर को यह सोच के मत पढ़िए करिए कि ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है बच्चों, हर चैप्टर इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब वो चैप्टर वो सिर्फ खुद के लिए नहीं है, उसका यूज आगे किसी भी चैप्टर में आ सकता है। किन्हीं भी दो चैप्टर्स को मिलाकर क्वेश्चन बनाया जा सकता है, तो वहां पर आपको दिक्कत आती है बच्चों। इसलिए जब भी आप पढ़ें किसी चैप्टर को तो बिल्कुल अच्छे से पढ़ें बच्चों, ये सोचकर बिल्कुल भी ना पढ़ें कि इंपॉर्टेंट नहीं है। हर चैप्टर बच्चों अपनी इंपॉर्टेंस रखता है, इसीलिए वो सिलेबस में है, अदरवाइज सिलेबस में ही नहीं होता ना बच्चों। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, अब हमारे पास आया कि limit x tends to pi by two है tan two x over x minus pi by two. अब बच्चों अगर हम यहाँ पे पुट कर देंगे तो बच्चों ऊपर हो जाएगा हमारे पास, अगर मैं पाई बाई टू रख दूँगा तो बच्चों pi by two minus pi by two कितना आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। और न्यूमरेटर में रखूँगा तो बच्चों टेन वन एट्टी हो जाएगा, टेन वन एट्टी की वैल्यू कितनी हो जाती है, ज़ीरो हो जाती है, तो ज़ीरो अपॉन ज़ीरो की फॉर्म बन जाएगी, यानी हम इसे ऐसे तो सॉल्व नहीं कर सकते। अब नीचे x minus pi by two बनना है बच्चों, टू एक्स भी बनना है, तो अगर हम टू एक्स का मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो भी ये सॉल्व नहीं होगा। तो बच्चों ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं कि एल एच एल या आर एच एल निकालकर सॉल्व करते हैं। जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपके पास जैसे x minus pi by two दे रखा है, तो आप क्या करिए इसकी लिमिट का आर एच एल निकाल लीजिए बच्चों। जो आर एच एल की वैल्यू होगी वही किसकी वैल्यू हो जाएगी, इस लिमिट की वैल्यू हो जाएगी। तो ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए हम आर एच एल निकालते हैं बच्चों। हमने लिखा limit x tends to pi by two positive tan two x over x minus pi by two. ऐसा इसलिए करा कि pi by two plus h जब डालेंगे बच्चों हम तो पाई बाई टू से पाई बाई टू डिनोमीटर में कैंसिल हो जाएगा। अब ये हो गया बच्चों limit h tends to zero tan two into pi by two plus h, यही हो जाएगा बच्चों। डिवाइड में हो जाएगा pi by two plus h minus का pi by two, pi by two से पाई बाई टू कैंसिल हो गया बच्चों। Limit h tends to zero, two का इंटू करेंगे बच्चों अंदर तो tan pi plus two h और नीचे कितना हो जाएगा एच। अब tan pi plus two h है तो बच्चों पाई वन एट्टी डिग्री होता है, तो टेन वन एट्टी प्लस थीटा तो नाइनटी इंटू टू यानी चेंज तो होगा नहीं, तो टेन टू एच आ जाएगा बच्चों। देखिए आपको याद ना हो तो मैं एक और बता दूँ, tan pi plus two h है तो बच्चों tan one eighty plus two h, तो ये आपके पास हो जाएगा tan ninety into two plus two h, तो टेन नाइनटी इंटू टू है तो टेन टू एच। अब नाइनटी इंटू टू है तो वन टू बच्चों थर्ड क्वार्टर में चले गए, तो थर्ड क्वार्टर में टेन कैसा होता है पॉजिटिव का, तो ये आपके पास आ जाएगा बच्चों limit h tends to zero tan two h over h. अब नीचे बच्चों एच तो है, एंगल सेम करने के लिए टू का मल्टीप्लाई टू का डिवाइड, तो ये तो वैल्यू वन बन जाएगी। अब वन इंटू टू तो आंसर कितना आ जाएगा बच्चों, आपके पास आंसर निकल कर आ जाएगा टू। क्लियर हुआ बच्चों? तो ये कुछ उस क्वेश्चन बच्चों अलग टाइप के क्वेश्चन है ये। इसमें हम क्या करते हैं कि आप देखिएगा, आप चाहे तो बच्चों pi by two two x का मल्टीप्लाई डिवाइड करके भी बच्चों ये सॉल्व हो सकता था, लेकिन टू एक्स का मल्टीप्लाई डिवाइड करने से यहाँ पे प्लस और माइनस तो हो नहीं रहा था। वहाँ तो हम क्या कर रहे थे कि x minus a over x minus a हो रहा था, वो फॉर्म तो बच्चों यहाँ पे बन नहीं रही थी। अब वो फॉर्म नहीं बन रही थी तो आपने क्या करा, वो फॉर्म बनाई, वो फॉर्म बनाने के लिए आपने क्या करा, आपने यहाँ पर आर एच एल की वैल्यू निकाल ली। आप चाहें तो एल एच एल की भी निकाल सकते हैं बच्चों। क्लियर हुआ? तो बच्चों ये एक अलग टाइप के क्वेश्चन हो गए ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट में कि जिसमें आप क्या करेंगे आर एच एल निकाल कर वैल्यू को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो डायरेक्ट फॉर्मूला यहाँ पे नहीं लगता है बच्चों, तो हम पहले आर एच एल या एल एच एल निकाल लेते हैं। हमें पता है कि लिमिट तो एग्जिस्ट करनी है बच्चों, तो आर एच एल या एल एच एल निकाल लेंगे तो उसकी वैल्यू जो आएगी वही लिमिट की वैल्यू हो जाएगी। एक और क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। हमने लिखा बच्चों limit x tends to pi by six two sine square x plus sine x minus one.
Over two sine square x minus three sine x plus one. अब बच्चों हमें सॉल्व करना है। यहाँ पे हमारे पास आया limit x tends to pi by six, two sine square x plus sine x minus one over two sine square x minus three sine x plus one. अब पाई बाय सिक्स वैल्यू रखेंगे तो बच्चों देखिए मैंने यहाँ पर वैल्यू रखी पाई बाय सिक्स की चेक करने के लिए, तो two into sine pi by six यानी साइन थर्टी, साइन थर्टी की वैल्यू होती है वन बाय थ्री, स्क्वायर हो गया बच्चों one by four plus one by two minus one. तो बच्चों ये हो गया one by two plus one by two, one minus one zero आ जाएगा। डिनोमीटर में रखा तो बच्चों two into one by four minus three into one by two और ये प्लस का वन, तो one by two plus one बच्चों कितना हो गया three by two, three by two से माइनस करा तो क्या आ गया जीरो आ गया। यानी अगर हम यहाँ पर डायरेक्ट वैल्यू पुट कर रहे हैं बच्चों तो डायरेक्ट वैल्यू पुट करने पर जो फॉर्म जनरेट हो रही है वो जीरो पॉइंट जीरो की हो रही है। तो हम इसे ऐसे तो सॉल्व कर नहीं सकते बच्चों। अब देखिए कि हम सबसे पहले देखेंगे कि ऊपर बच्चों साइन एक्स में एक पॉलिनोमियल है और डिनोमिनेटर में भी साइन एक्स में एक पॉलिनोमियल है। अब बच्चों अगर हम x की value pi by six put कर रहे हैं तो वहां से आंसर कितना निकल कर आ रहा है, वहां से आंसर आपका जीरो निकल कर आ रहा है, यही तो हो रहा है। यानी कि बच्चों x minus pi by six ऊपर भी फैक्टर की तरह काम कर रहा है और नीचे ही फैक्टर की तरह काम कर रहा है। तो हम क्या करेंगे बच्चों कि सबसे पहले इसको मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करेंगे, पॉलिनोमियल को फैक्टराइज करेंगे। तो टू इंटू वन बच्चों टू हो गया, हमने इसको लिख दिया two sine square x plus two sine x minus का साइन एक्स माइनस वन। नीचे बच्चों टू साइन स्क्वायर एक्स, अब two into one two three लाना है बच्चों, तो minus two sine x minus sine x plus one. आगे सॉल्व करा तो बच्चों ये हो गया आपके पास limit x tends to pi by six. इसमें बच्चों टू साइन एक्स कॉमन लेंगे तो ये बच जाएगा sine x plus one, minus sine common लेंगे तो sine x plus one. Denominator से बच्चों इसमें से टू साइन एक्स कॉमन लेंगे तो क्या बच जाएगा sine x minus one, minus sine common लेंगे तो बच्चों साइन एक्स माइनस वन। अब ये हो गया आपके पास limit x tends to pi by six, sine x plus one बच्चों न्यूमरेटर से कॉमन आ गया, two sine x minus one यहां से कॉमन आ गया, साइन एक्स प्लस वन बाहर आया तो यहां से टू साइन एक्स बचा, यहां से माइनस वन। इसमें से बच्चों हमने साइन एक्स माइनस वन बाहर लिया तो ये हो गया आपके पास टू साइन एक्स यहां से बच गया और माइनस वन यहां से बच गया, ये कैंसिल हो गया बच्चों। अभी आपके पास आ गया बच्चों यहां से कि limit x tends to pi by six, limit तो आ गई बच्चों x tends to pi by six, यहां से कितना बचा आपके पास, यहां से बचा बच्चों साइन एक्स प्लस वन और डिनोमीटर से बचा साइन एक्स माइनस वन। अब बच्चों हम लिमिट पुट कर देंगे, अब जीरो पॉइंट जीरो की फॉर्म तो जनरेट नहीं हो रही क्योंकि ऊपर प्लस वन है नीचे minus one. Sine pi by six की वैल्यू हो गई बच्चों one by two plus one over one by two minus one. तो बच्चों ऊपर आ गया थ्री बाई टू और नीचे आ गया माइनस का वन बाई टू, ये कैंसिल हो गया, तो वैल्यू कितनी निकल कर आ गई, वैल्यू निकल कर आ गई माइनस का थ्री। क्लियर हुआ बच्चों? तो जब भी ऐसा पॉलिनोमियल बन जाएगा बच्चों किसी ट्रिग्नोमेट्रिक में तो आप क्या करेंगे, उसे फैक्टराइज करेंगे। फैक्टराइज करने पर वो फैक्टर बच्चों कैंसिल आउट हो जाएगा जिसकी वजह से जीरो पॉइंट जीरो की फॉर्म बन रही थी। अब वो फैक्टर सॉल्व हो गया तो बच्चों अब ये डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन बन जाएगा।
आपने डायरेक्ट बच्चों x की वैल्यू पुट कर दी और वहाँ से आपको क्या मिल गया, वहाँ से आपको आंसर मिल गया। क्लियर हुआ बच्चों? समझ में आ गया बच्चों ये सबको? ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों हमने लिया कि limit x tends to pi by four two minus cosec square x over one minus cos x, one minus cot x. अब बच्चों आपके पास आया कि limit x tends to five by four two minus cosec square x, तो कोसेक पाई बाय फोर की वैल्यू बच्चों रूट टू होती है, तो ये जीरो बन जाएगा और इसकी वैल्यू कॉट की बच्चों वन होती है तो ये भी जीरो, यानी जीरो अपॉन जीरो की फॉर्म बन गई। तो अभी तो बच्चों हम इसे सॉल्व नहीं कर सकते। अब बच्चों हमें कोसेक में और कॉट में लिमिट लगानी तो आती नहीं है, तो हम इसे क्या करेंगे, साइन और कॉस में चेंज कर लेंगे। हमने लिख दिया limit x tends to pi by four two minus one over sine square x हो गया बच्चों, ये वन माइनस ये हो गया आपके पास cos x over sine x. LCM लेंगे बच्चों, तो limit x tends to pi by four two sine square x minus one, ये two sine square x minus one, ये हो गया बच्चों आपके पास साइन स्क्वायर एक्स। डिवाइड में करेंगे बच्चों तो sine x minus cos x हो गया, और ये आपके पास डिनोमीटर में आ गया बच्चों यहाँ से साइन एक्स, ये कैंसिल हो जाएगा बच्चों स्क्वायर से। अब ये आपके पास आ जाएगा बच्चों limit x tends to pi by four two sine square x minus one over sine x into में sine x minus cos x. इतने तक तो कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। अब देखिए आगे सॉल्व करेंगे तो बच्चों हमने लिखा limit x tends to pi by four. अब बच्चों two sine square x minus one है, अगर मैं यहां से माइनस साइन कॉमन ले लूं तो ये one minus two sine square x बन जाएगा बच्चों, और डिवाइड में हमारे पास हो जाएगा sine x sine x minus cos x, यही हो जाएगा बच्चों। अब देखिए कि बच्चों अभी भी अगर हम वन बाय फोर यहां पे पुट करेंगे तो one by sine pi by four की वैल्यू बच्चों कितनी होती है, वन बाय रूट टू, तो square one by two one minus one zero, यहां भी जीरो की फॉर्म बन रही है। अब बच्चों हम इसे क्या कर सकते हैं कि हमने यहां पर क्या करा, limit x tends to pi by four one minus two cos two x का फॉर्मूला बन गया, तो बच्चों माइनस का cos two x one minus two sine x का कॉस टू एक्स होता है, और यहां पर आ गया बच्चों sine x sine x minus cos x. अब जो sine x minus cos x आ रहा है तो बच्चों कॉस टू एक्स को ऐसे बाइफर्केट करो जिसमें साइन और कॉस दोनों आए। तो बच्चों कॉस टू एक्स का फॉर्मूला होता है आपके पास cos square x minus sine square x, यही होता है बच्चों साइन एक्स। इस माइनस साइन को बच्चों नीचे इसमें भेज देंगे तो ये हो जाएगा cos x minus sine x. अब ऊपर बच्चों a square minus b square की फॉर्म बन रही है तो हम उसे इवेल्युएट करेंगे तो हम इसे लिखेंगे बच्चों cos x plus sine x और cos x minus sine x.
नीचे हो गया बच्चों आपके पास साइन एक्स और ये हो गया आपके पास cos x minus sine x. तो cos x minus sine x से cos x minus sine x cancel हो गया बच्चों। अब आप देखिए कि पाई बाय फोर पुट करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो आने का कोई मतलब ही नहीं है, यानी कोई इंटरमीडिएट फॉर्म नहीं बनेगी, तो आप वैल्यू डायरेक्ट पुट कर सकते हैं बच्चों। तो कॉस पाई बाय फोर की वैल्यू हो गई आपके पास one by root two plus one by root two, और बच्चों साइन पाई बाय फोर की वन बाय रूट टू, तो ये हो गया two into one by root two बच्चों, और डिवाइड में one by root two cancel हो गया बच्चों, तो वैल्यू कितनी निकल कर आ गई टू, यानी इसका जो आंसर है बच्चों वो आपके पास कितना निकल कर आ गया, इसका आंसर आपके पास निकल कर आ गया टू। क्लियर हुआ बच्चों? तो बच्चों ये वो क्वेश्चन थे जो ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स में पूछे जाते हैं। मैंने आपको जनरली जितने टाइप्स के क्वेश्चन अराइज होते हैं हर टाइप का मैंने एक एक क्वेश्चन आपको करा दिया है, हर मेथड का एक एक क्वेश्चन करा दिया है, जिससे जब आप क्वेश्चन करेंगे तो आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। फॉर्मूलेज बस आपको लर्न करने हैं, फॉर्मूलेज आपने देख ली कि कहाँ कैसे अप्लाई हो रहे हैं, एप्लीकेशन मैंने आपको बता दी। साइन कॉस और टेन में बच्चों हमने पढ़े हैं, जैसे ही आपके पास सेक कोसेक और कॉट में आ जाए तो आप उसको रेसिप्रोकल करके चेंज कर लीजिएगा। तो ये बच्चों आपका आज का टॉपिक था इवेल्युएशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स, ये हमने कंप्लीट कर लिया। तो आज की क्लास बच्चों हम यही खत्म करते हैं। Thank you students.